हेला फ्रेंड्स वेलकम टो मैं चानल आज हम चेस्ट 14 इंचेस की प्रिंसेस कट विद बोटनेक की पेपर कटिंग देखेंगे सबसे पहले हम मेजर्मेंट देखेंगे हेल चेस्ट 14 इंचेस शल्डर आए 65 आरम होले 30 इंच लेंथ हे उसकी 14 इंच वेष्ट 36 इंचनल सलीवें 15 इंचल सलिव की फिटिंग सबसे पहले हम चेस्ट का वन फोर्थ लेंगे चेश्ट का वन फोरते हैं 10 इंच उसमें हमार रिंग के लिए 2 इंच मिलेंगे पर हम बैक की कटिंग करेंगे शोल्डर लेंगे हम कि शाड़े चेंज और हम नेक लेंगे चार इंच नेचे के और हम साड़े तीन इंच के लिए अन्त लेंगे नेक की इसका बॉक्स बनाएंगे आर्म होल लेंगे शाड़े चेंज और हम आदे इंच मिलाएंगे शाड़े चेंज के लिए अन्त लेंगे और जो यहांसे हमने शोल्डर ऊतर लिए वहांसे आर मुल रहेंगा शाड़े चेंज इसका बॉक्स बनाएंगे आज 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 शिष्ट का बनाएंगे आज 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 शिष्ट का बनाएंगे 10 इंच और यहां पे वार्जिंट के लिए दो इंच मिलाएंगे यहांसे हमें आदा इंच शोल्डर ऊतर लिया है इस तरह से हम निचान लगाएंगे अब हम जो हमारे बैक की कटिंगे इसलिए हम आवे बैक का और मॉल लेंगे इसलिए हम यहांसे शिप देंगे कार में आज से धृज़ के बाम हमारे फुल लेंध है 14 इंच इसमें हमें एक इंच मिलाएंगे आधा इंच उपर से लेक लिए और आधा इंच नीची की से लेक लिए इसलिए हम एक इंच मिलाएंगे यहाँ पर 15 इंच और यहाँ से हम आधा इंच अंदर के ओर लेंगे और इसके यहाँ पर जोइंट करेंगे आधा इसलिए विसको और यहाँ पर हम पीछे का हम टक्स लेंगे से अदे चारिंच वे और उपर चार इंच वे हम यहाँ पर टक्स की लेंगे इस तरह से आप अब बोटने के शब देंगे यहांसे बोटने के शब के लिए हम यहां 1 इंच पे निशान लगाएंगे और इसको बोटने के शब देंगे यहांसे इस तरह अब हम इसको कट करेंगे फ़ले दोने पार सालक करेंगे करेंगे पार सालक करेंगे पार सालक करेंगे करेंगे पार सालक करेंगे हम नीचे वाली भी कटिंग कर रहे हैं उसके साथ साथ बोटने की भी हम कटिंग कर लेंगे दोनों की बाराबर में अब यह बैक की कटिंग इसको हम साइड में रखेंगे और हम हम प्रेंड की कटिंग करेंगे आ यहां से हम शोल्डर लेंगे आर मोल वह यहां से आमने आधा इंच लिए वो कट किया है अब यहां से छे इंच तक लेंगे हम शोल्डर कि इसको यहां से सीधी लाइन देंगे अ कि अ कि अ कि फ्रंट का आर मोल रहेगा पौन इंच पर हम यह निशन लगेंगे और यह जो हमने आर मोल लिया है उसका सेंटर निकलेंगे तीन इंच तीन इंच से हम यहां पर आधे इंच पर निशन लगएंगे और इसको इस तरह से थोड़ा बाहर के वह से शेव देते हुए इसको कट करेंगे अब हम प्रिंस कट करेंगे प्रिंस कट करेंगे प्रिंस कट की प्रिंस कट के लिए हम यहां पर निषान लगेंगे ज्याद़ से ज्याद़ा हम यहां पर 4 इंच पे लेतें लेकिन यह चेस्ट 14 इंच से ज्यादा है इसलिए हम यहां पर चार इंच लेंगे अपर की और साड़े चार इंच में निश्ण लागएंगे यहंसे और यहंसे साड़े चार इंच पहेंगे यह है यह है यहांब पॉइंट रहेएगा अब हम इसको एक सीधी लाइन देंगे हैं यहांसे सीधी देड़ देड़ींच मिनीशान लगाएंगे यहांसे देड़ींच और यहांसे देड़ींच इस तरसे इसको हम यहांपे तीर चलाइन देंगे अब हम यहांसे एक इंचू पर लेंगे और मूल की यहांसे यह एक इंचू पर लिया है अब इसको हम इस तरह से प्रिंस कट कर सीप देंगे और इसके साइट से हम फॉटर इंच वे दो निशान लगाएंगे इस तरह से एक इधर एक शिप देंगे और इधर से एक अब हम इसको कट करेंगे यासे हम फ्रंड कार में कट कर देंगे इस तरह से अब हम इसको दूसरे पेच भी बढ़ाएंगे अब हम दूसरे पेच भी यहां से जो कॉर्णर है जो कॉर्णा है यहां से हम देंच लेंगे यहां पर देंच पॉइंट लगाएंगे और यह प्रंड का पार्ट है जो यहां से इसको हम इस तरह से तीर चार रखेंगे इस तरह से तीर चार रखने के बाद आवम इसको ड्रोग करेंगे प्रोग करेंगे हम यहां से ड्रोग करना सिफियां से और यहां से इस तरह से ड्रोग करने के बाद अब हम इसको कट करेंगे हम अला हम यहां हम यहां और यहां झाल झाल तरह से आप दूसरा जो पाट से उसको भी हम बढ़ाएंगे सिस्टर पेज पेज बेए ज़ुआ है कि हमारा फ्रण पाट इस तरह से आपने से साइट से तरह रखेंगे यहां सी हम जेडिंग कर लेंगे और इसे भी हम तीरचा रखेंगे इस तरह से तीरचा रखने बाद इसको भी हम ड्रॉ करेंगे की इस तरह से अब हम इसको चत करेंगे में जब और पर में करते हैं तभी हम डायरेक्ली इसको हम बड़ा लेते वह मैंने वीडियो अपूड किया अंट डायरेक्ट के चेकप बढ़ान आए वह मैंने एक वीडियोंट किया हैं और यह दूसरा तरिकाए है क्योंने कfunded, दुसरे पेच पे रख केस को बढ़ा कर कटना और हम जो फ्रेंट फर्ट हम पेपर कटिंग करते तब हम उससे पर बढ़ा की लेते हैं वह यह हमारा दुसरा तरीका और वह पहला वाले तरीका था इस तरह से हमने बढ़ा की लिए आए अब हम स्लीव के कटिंग करेंगे चेश्ट का वन पूर थे 10 इंच यहां पे हम 10 इंच लेंगे स्लीव के लिए न थे स्लीव पाच इंच हम उसमें 1,5 इंच मिलाएंगे यहां से 7 इंच में निशन लगाएंगे अगर आस्तर वाला ब्लाउज हो तो इसमें 1,5 इंच मिलाएंगे स्लीव के लिएंच में अगर बिगर आस्तर वाला हो तो 1,5 इंच मिलाएंगे यहां से हम तीन इंच मिलाएंगे जहां से ओपन साइड है यह डवल फोल में पेपर है यह ओपन साइड से हम तीन इंच मिलाएंगे और यहां से एक इंच पे इसका हम सेंटर निकालेंगे पाच इंच यहां पाच इंच से हम एक इंच नीचे लेंगे और आदा इंच नीचे इस तरह से आदा इंच और एक इंच यहां से हम एक इंच पे निचान लगाएंगे अब इस तरह से हम इंच सभी पॉइंट को जोइंट करेंगे इस तरह से स्लिव की फिटिंग है साथ इंच उसमें हम यहां पर एक इंच मिलेंगे और इनको यहां पर जोइंट कर देंगे इस तरह से अब हम इसको कट करेंगे अब पेपर के एक हिस्ते को उठाके इसको भी हम फ्रंड के आर्मोल की कटिंग करेंगे इस तरह से इस तरह से हमरे द्याडी इंच लिए आपने यह फोल्ड में जाएगा इस तरह से बेक साइड और यह फ्रंड साइड की कटिंग है आप यहां पर ओपन साइड रख सकते ब्लॉज को यहां भी हुपलग की पट्टी जोइन कर सकते हैं इस तरह से फ्रंड की साइड रें और स्लिव इस तरह से फोर्टी इंच इस की प्रिंसेस का टूद बोटने की प्रेपर कटिंग तयार है अगर आपको मेरा वीडियो पसाना अधर लाइक कीजिए प्लीज सब्सक्राइब मैं चानल थेंक्यू फार वाचिंग मैं वीडियो